नमस्कार साथियों, आपका मार्केट में आप सबका स्वागत है। साथियों, 7 जनवरी 2022 शुक्रवार के दिन हम बात करेंगे साथियों पावर सेक्टर की बहुत ही छोटी कंपनी, बहुत ही सस्ता शेयर जेपी पावर और जेपी पावर के शेयर होल्डर की लगी लॉटरी, क्योंकि शेयर में तगड़ा बुलिश रिवर्सल ICICI ने खरीद डाले अड़सठ करोड़ शेयर। शेयर में बहुत बड़ी रैली, बहुत बड़ा टारगेट देखने को मिल सकता है। शुरुआत करते हैं साथियों, सबसे पहले आपको जरूर सब्सक्राइब करें और साथ साथ बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर करें ताकि शेयर बाजार से, शेयर से जुड़े हुए हर अपडेट आपके पास पहुंचती रहे। शुरुआत करते हैं साथियों, 7 जनवरी 2022 शुक्रवार के दिन भी जेपी पावर के शेयरों में 5.7% की जबरदस्त तेजी है और बावन सप्ताह हाई में पहुंच चुका है ये जेपी पावर वेंचर का शेयर। लगातार कई दिनों से जबरदस्त खरीदारी, जबरदस्त तेजी जेपी पावर के शेयरों में देखने को मिल रहा है। और अगर हम जेपी पावर की बात करें साथियों, साल 2007 में एक सौ तैंतालीस रुपए का ये शेयर साल 2019 आते आते 35 पैसे तक गिरने के बाद साल 2020, साल 2021 में 1800% से भी ज्यादा का जबरदस्त रिटर्न ये शेयर दे चुका है। साल 2020 में 35 पैसे से साल 2021 आते आते आठ रुपये चालीस पैसे के ऊंचाई में पहुंचा जेपी पावर का शेयर, जिसने बीते दो सालों में 1800% से भी ज्यादा का जबरदस्त रिटर्न दिए हैं। इसके बावजूद अभी भी जेपी पावर के शेयरों में बहुत बड़ी रैली, बहुत बड़ी तेजी देखने को मिल सकता है। बावन सप्ताह हाई में ये शेयर है, स्ट्रॉन्ग ईपीएस ग्रोथ और यहां पे जबरदस्त बुलिश रिवर्सल है, बुलिश इंगल्फिंग कैंडल स्टिक बन रहा है। शेयर में बहुत बड़ी रैली, बहुत बड़ी तेजी देखने को मिलेगी। डेली, वीकली और मंथली चार्ट में शेयर जबरदस्त बुलिश अप ट्रेंड में है। और अगर बात करें वैल्यूएशन की, अट्रैक्टिव वैल्यूएशन में ये शेयर है। और अगर हम जेपी पावर की बात करें टारगेट की, तो बहुत जल्द हमें जेपी पावर के शेयरों में 27 से 30 रुपए तक के टारगेट देखने को मिल सकता है, जो हाल फिलहाल आठ रुपए बत्तीस पैसे के बावन सप्ताह हाई में ये शेयर है। और अगर हम जेपी पावर की बात करें साथियों, बहुत ही बेहतरीन टे-, ट्रायंगल पैटर्न और बहुत बड़ा ब्रेकआउट यहाँ पे शेयर दे रहा है। बहुत ही जबरदस्त डबल बॉटम यहाँ पे बन चुका है और तीन रुपए का ये टारगेट तोड़ चुका है। अगला टारगेट जेपी पावर के शेयरों में हमें बहुत जल्द तीस रुपए तक देखने को मिल सकता है। जहां तक हम जेपी पावर की बात करें साथियों, ICICI bank 10 percent, Punjab national bank 5.2 percent, central bank of India 3.7 percent, Canara bank 2.4 और यूको बैंक 1.2 परसेंट की हिस्सेदारी रखता है। और जेपी पावर के अंदर ICICI बैंक का नौ पॉइंट संतानवे परसेंट यानी कि अड़सठ पॉइंट तैंतीस करोड़ शेयर होल्ड है। और जेपी पावर की अगर हम बात करें साथियों, बहुत ही जबरदस्त बुलिश अप ट्रेंड में है और हर रोज बहुत बड़े-बड़े निवेशक और बहुत बड़े-बड़े ट्रेडर करोड़ों शेयर खरीद रहे हैं। 6 जनवरी 2022 के दिन भी यहां Android finance service private limited की ओर से 5.08 करोड़ शेयर खरीदे गए हैं, जिसके चलते जेपी पावर के शेयरों में बहुत बड़ी रैली, बहुत बड़ी तेजी देखने को मिल रहा है। जहां तक जेपी पावर वेंचर की बात करें साथियों, बिलो एवरेज क्वालिटी की कंपनी है, वैल्यूएशन अट्रैक्टिव है, फाइनेंशियल ट्रेंड नेगेटिव है, क्योंकि सितंबर सेकेंड क्वार्टर के रिजल्ट बहुत ही कमजोर आए थे, लेकिन इसके बावजूद टेक्निकली जबरदस्त बुलिश अप ट्रेंड में ये शेयर है। बीएसई एनएसई दोनों एक्सचेंज में लिस्टेड स्मॉल कैप शेयर है, जो बहुत जल्द मिड कैप शेयर बन सकता है। बावन सप्ताह हाई में जेपी पावर वेंचर का शेयर है, जिनके पास जेपी पावर का शेयर है साथियों, यहाँ पे हाल फिलहाल बने रहना चाहिए, लेकिन नए निवेशकों को हाल फिलहाल दिसंबर थर्ड क्वार्टर के पॉजिटिव रिजल्ट जब तक नहीं आते हैं यहां पे खरीदारी नहीं करना चाहिए, क्योंकि सितंबर सेकंड क्वार्टर के रिजल्ट कमजोर आए थे, दिसंबर थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट कमजोर भी आ सकते हैं और पॉजिटिव भी आ सकते हैं। जहां तक दिसंबर थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट से पहले जिस तरह से जेपी पावर वेंचर के शेयरों में बावन सप्ताह हाई और बीते कई दिनों से जबरदस्त खरीदारी देखने को मिल रहा है, दिसंबर थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट जेपी पावर के पॉजिटिव आते हुए दिख रहे हैं। लेकिन साथियों, रिजल्ट से पहले बहुत बड़ी निवेश ना करें, लेकिन जिनके पास शेयर है वो बने रहें। हो सकता है जेपी पावर 35 पैसे से बीते दो साल में ही आठ रुपये बत्तीस पैसे तक आ चुका है और बहुत जल्द हमें जेपी पावर के शेयरों में 20 से 25-30 रुपए तक की भी टारगेट देखने को मिल सकता है। लेकिन नए निवेशकों को यहां निवेश इसलिए नहीं करना चाहिए क्योंकि कंपनी के प्रमोटर लगातार कंपनी के अंदर हिस्सेदारी को घटा रहे हैं और बहुत ज्यादा आम निवेशकों की हिस्सेदारी कंपनी में बढ़ती जा रही है। जहां तक जिस शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें साथियों, आम निवेशकों के पास 44.4, अदर इंस्टीट्यूशन के पास 28.9, प्रमोटर के पास 26 और विदेशी संस्थागत निवेशकों के पास मात्र 0.9% की हिस्सेदारी है। हम सितंबर 2021 की बात कर रहे हैं और बात कर रहे हैं दिसंबर थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट से पहले यहां खरीदारी एक बहुत बड़ा रिस्क हो सकता है, क्योंकि जेपी पावर के अंदर कंपनी के प्रमोटर जहां अपने हिस्सेदारी को लगातार घटा रहे हैं, वहीं प्रमोटर के गिरवी शेयर 87.3% भारी भरकम प्रमोटर के शेयर गिरवी है। ऐसे हालात में जेपी पावर दिसंबर थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट के भरोसे शेयर में तेजी या मंदी कुछ भी आ सकता है। रिजल्ट से पहले जिनके पास शेयर हैं वो बने रहें, लेकिन नए निवेश और बहुत बड़ा निवेश जेपी पावर के शेयर में ना करें जब तक कि दिसंबर थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट नहीं आते। हालांकि वैल्यूएशन बहुत ही जबरदस्त वैल्यूएशन में ये शेयर है, जबरदस्त बुलिश रिवर्सल शेयर में देखने को मिल रहा है। शॉर्ट टर्म में बहुत ही बेहतरीन रिटर्न ये शेयर दे रहा है, आगे भी दे सकता है। इसके बावजूद साथियों, क्योंकि कंपनी के प्रमोटर के हिस्सेदारी कंपनी में कम होना और 87.3% की भारी भरकम प्रमोटर के शेयर गिरवी होना, कहीं ना कहीं जेपी पावर के शेयरों में अगर दिसंबर थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट कमजोर आए, शेयर में भारी भरकम गिरावट और लोअर सर्किट देखने को मिल सकता है। जहां तक जेपी पावर वेंचर की बात करें साथियों, हाल फिलहाल जबरदस्त बुलिश अप ट्रेंड में ये शेयर है। बहुत बड़ी रैली, बहुत बड़ी तेजी और बहुत बड़ा टारगेट शॉर्ट टर्म में देखने को मिल सकता है। लंबे अवधि के निवेश के लिए यहां पे दिसंबर थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट के इंतजार जरूर करना होगा। अगर दिसंबर थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट पॉजिटिव आए, फिर जेपी पावर के शेयरों में हमें 30 से 40, 50 तक की रैली अगले एक सालों में देखने को मिल सकता है और बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन, बहुत ही जबरदस्त रिटर्न ये शेयर दे सकता है। जेपी पावर वेंचर और जेपी पावर वेंचर के शेयरों में निवेश करना ना करना, बने रहना, एग्जिट होना, ये फैसला आपके अपने होने चाहिए। और किसी भी शेयर में निवेश करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट जरूर करें। साथियों, ये थी जेपी पावर और जेपी पावर के शेयरों में एक छोटी सी अपडेट। अगर आपको अच्छा लगे मुझे एक लाइक जरूर देना और अधिक से अधिक अपने ग्रुप में शेयर कर देना। और जिन भाई साथियों ने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल मनी मंत्र मार्केट को सब्सक्राइब नहीं की हो, जरूर करें। भविष्य में शेयर मार्केट से, स्टॉक से जुड़ा हुआ डाटा, डिटेल, इंफॉर्मेशन आपके पास आते रहेंगे। इन सभी बातों के साथ साथियों, मैं इस क्लिप में आप लोगों से विदा लेता हूं। अगले क्लिप में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.